मैं भी अपनी तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूँ और सच्मुच इस कारकम में भाग लेकर मुझे बहुत खुशी हुई है क्योंकि जब सेक्रेट्री टी आइडियो तरी सटी स्रेट्री ने मुझे इस कारकम के संबन में जानकारी दी जैसा उन्होंने बतलाया आपको तो मुझे अपनी कंसेंट देने में शणवर की देर नहीं लगी थी क्योंकि दोनों इसमें सामिल थे किसान भी सामिलता और जवान भी सामिलता और एक कीसरा फ्रेक्टर वो विध्यान भी सामिलता तो मैंने का जिस ऐसे कारकम में सिर्कत करने का उसर जिंदगी में बहुत ही सोवागे से हासिर होता है किसी लिए मैंने फैसला किया कि दिश्य तुरू से इस कारकम में भाद देने के लिए मैं शिरूंगा और यहां तक लद्दाग का प्रस्ण है लद्दाग मैं पहली बार नहीं आ रहा हूं इसके पहले भी कई पॉब्लिक मिटिंग्स को तुपसंग एड्डेस करने के लिए इसके पहले भी आ चुपा हूं और उसकी अत्रिक्त भी मैं आया हूं और मुझे मालूम है कितनी बिपरीद परिस्टियों में हैं यहां को लोगों को अपनी जिन्दकी गुजारनी पड़ती है लेकिन जैसा माहौल है जैसी परिस्टियां है उसी में वो पूरी तरफ से रचे बज़े हैं और जो भी चैलेंजेज हैं यहां के उन चैलेंजेज पर उन्होंने एक प्रकार से वीज़े हासिल कर लिए सबसे बड़ी विशेश्टा जैसा किया है और मैं यह कहूं कि सारी चुनोतियों के रहते हुए भी लगदाग के लोगों को मैं मुस्कराते हुए देखता हूँ तो यह कहना भी अच्छी योगति पूर्ण नहीं होगा ज्यादा उचाई पर हाई एल्टीटूट पर किस प्रकार की चुनोतियों का किस प्रकार की दुश्वारियों का मुस्किलों का पहामना करना पड़ता है इससे मैं अच्छी तरह वाकिव हूँ क्योंकि इसका अनुभा करने के लिए एक बार जब मैं पिछली बार जब मैं हूं मिनिस्टर था तो मैं एक बी बीओ पी पर गया था आईटी बीपी की बीओ परशी लग्दाक में ही है वो बीओ कि उसका रामता दूंगती तो उस समय के मदे डाइरेक्टर ने का कि सर रात को रुखना ठीक नहीं है एक तो ठंड़ पड़ती है पानी जम जाता है स्वांस लेने में कटना ही होती है तो मैंने उनसे गहा कि एदि हमारे जबान महीन और यहां पनी जिन्दगी बुजार सकते हैं तो उनका मंत्री यहां रुख क्यों नहीं सकता है और वहां में जवानों के साथ लुका था और आतिसमें बीच रास्ते में कुछ यहां के जो नागरिक भी मिले थे उन नागरिकों के साथ भी हमने बाचित की थी कि यह दिवाई यह कहूं कि सच मुझ लगदात में रहने वाले चाहे जवान हो और किसान हो वह एक तपस्वी का जीवन बुजार रहे हैं तो यह कहना भी इग्जेडरेशन नहीं होगा यह भी कहना अधिश्यक्त पूर नहीं होगा सामान ने वाहौल में सामान ने वातावरण हो सामान ने परिस्थितियां हो सारी परिस्थितियां रुकूल हो उनमें काम करना यह कुछ सहय और सडल होता है लेकिन जहां चुनोतियां हो हर प्रकार की जहां पर स्वास लेना भी कठिन हो मैं बैठे बैठे मैं बराबर दिनो पानी पीते रही है क्योंकि यहां आने वालों को एक दिन दो दिन रुपकर एकलमेटाइजेशन की जरुरत होती है और एक बार मैं भुगत चुका हूं मैंने का मुझे क्या होगा और एक बार मैं आया है लेकाफ्टर सुटरा और सीठे मैं पब्लिक मेटिक में पहुंच गया अच्छी काशी घय दिरिंग थी पांच मिट बोलने के बाद ममें बिस करने लगा पुझे क्या बोलना शाहिए तब मुझे समझ में आया कि अकलमें डाईजेशन किसी कहते हैं क्यों जवरी है कि तब जाकर मुझे शूमएनाय था ओर मेरी यहां पर द्यार करने का काम कर रही है यहां की जो चुनोतियां है उन चुनोतियों से निपटना उन चुनोतियों के रहते हुए यहां जिंदगी गुजारना अप्यक्षाकृत बहतर होगा कमपरेटिबली यह इजियर होगा यह मुझे बताया गया है रक्षामंतरी की जमयादारी समालने के बाद अब देखिए हाई एल्टिटूट पर जाने कि स्वावावी कहारी इक्षा होती है इसलिए क्योंकि हमारे जवान होता है जब मैं रक्षामंतरी बना तो पहले दिन जब मैं आफिस गया तो उसके बाद आफिस से लोटने के बाद तुर्ट मैंने अपने आरवी चीफ को टेलेफून किया कि मैंने उसे कहा कि मैं कल यह पर सौंँ जो वर्ल के हाइस बैटल ग्राउंड है सियाचीन में जाना चाहूंगा और मैं देखना चाहूंगा कि हमारे शवान वहां किन परश्रिक्यों में रह रहे है किन परिश्रिक्यों परदी जिंदरी हुजारने हैं और आपने देखा होगा विडिया के मात्यम से भी आपको यांकारी त्राप्त होई होगी कि मैं वहां पर गया जियाचीन और वहां के जवानों से मैं मिला और सच मुझ मैं आपको बतलाना चाहता हूं उन जवानों से मिलकर मेरा हौसला बुलंद हुआ है और मैं देश वास्य देखियों में भी यारी वह अपना शेव नहीं कर सकते इतनी बड़ी बड़ी काली-काली उन सारे जवानों की डाड़ी है और उसमें भी मुस्कराते हुए है वही यजजबा वही करम योशी जो मैंने देखी है मैंने कहा कि सच मुझ यह हमारे जवान कोई साधरन इनसान न और वहां मिलने के बाद मैंने कहा कि मैं यहां से वापस या रहा हूं तो आपके माता और पीटा को मैं पत्र लिखूंगा कि मैं आपसे मिला हूं उसस्थान पर जाकर मिला हूं और आप लोग सही सलामत हैं आपका जजबा आपका होसला ये बहुत ही बुलंद है और मैं याकर मैंने सारे ऐसे जवानों जिन जवानों से मिला था सब के माता पिटा को मैं पत्र लिखा कि आप जैसे माबाप पर हम सबी को सारे देश वाशियों को नाल के दोरों के अधिक उ कि यहां तक प्रस्न है इसकेañशत की इंपॉर्टन्स कैनॉट सामरी गमांतिंग को को आप सबीशी तरह जानते हैं और ऐस्टलारी की सामरी गमांतौन साथ में वहर अधारर का तो सभावी कृरुब्स से इसकी सुर्प्षा के जर्मेडारी जनता की विवंति भीव होती है और दोनों रखोगी यहां की जिम्मेदारी का इंदर्वार करने है और इसे लिए आपने देखा बरावर लंबे अर्शे से हम लोगों की नजर थी कि लगदाक के साथ कुछ न कुछ होना चाहिए और डिवीजन तो कि मैं पिछली बार था उचीस में बन गया था अवसर मिला है सचमच आम सबको अपने प्रधाम मंतरी जी को बढ़ाई देना चाहिए जिए सद्रण एक्षा शक्ति का हमारे प्रधाम मंतरी जी में परचेए कि ददाक अब यूनियन ट्रेटरी बन गया है और वरसों से मैं जानता हूँ आता रहा हूं जब भी कोई डेलिगेशन मुझे मिलता था दस पंद्रख दीश डेलिगेशन जब मैं आया हूं यह हम मुझे मिले हैं सबने बराबत मांग किया सब इसको यूटी बनाईए यूश्व शेरी वो मुझे कह रहे थे इसाब अब भी यहां पर गाओं में नाश गाना चल ला है लोग उत्सव मना रहे हैं यूटी टेटरी यह लगता कि यह घोजीत हो गई है हम लोगों ने जन भावना कर सम्मान किया और सच मुझ कोई भी हेल्डी डिमाक्रिसी होगी ह कि हम छोने पर कॉआ कि की हैं कोई क्लता नहीं कि आई कि और हमारे प्रदां मंतिली दिनard कल 370 को सबात करना कि यहँद़रा कमिट्मेंट था है कि एक हम लोगों की गोफ़लेंट बनी और हम लोगों जोंड कि उसके उख देश सोंसे शला नहीं है कि आणन्द से जब से हम अस्टित्त में आये हैं मने पार्टी के रूप में भार्थी जंतंग से लेके बाप्ती जंता पार्टी पर बरावर कहते रहे हमारी सरकार मनेगी धारा 370 सवाप्त होगा और जम्मु कास में भारत का इंटेग्रल पार्ट होगा ही होगा एक विधान एक निशान और एक प्रधान होगा सारे देश का दो विधान दो निशान और दो प्रधान नहीं शेलेगा और आपने लेखा कि वो उसे हम लोगोंने कर दिया है सरस्विश प्रधान मंतरी जी को इस साहसिक कदम के लिए बढ़ाई दी जानी शाहिए और मैं मांता हूं कि वारी लद्दाग की जन्ता जबु कास्वीर की जन्ता हमारी इस फैसले के साथ कड़िये हैं लेकिन पदा नहीं क्या हमारे पड़ोसी मित्र को हो गया है बेगानी शादी में अब्दुल्ला दिवाना हुआ जा रहा है अब लोग शाहते हैं आप क्यों परिशान हो अब पहले टेरिजिम अपने हां रोको आप मारे पडूशी हो हमारे अडल व्यारी वाज़िवी पराबंद यह कहां करते थे आई पडूशियों के साथ अच्छे रिष्टे बनाकर रखने शाहिए तissant कि शिंदगी में दोस्त कुरूश्ण यli परोशी नहीं बारता है Знаति हम्म लोग वी चाइते हैं हमारे परदान मंतरी कहें है है कि पाकिसान हमारा प्रशी रिस है पर तोति चलाते रहो आतंकबाद को बीशाह देते रहो प्रस्त्र से देते रहो समर्थन देते रहो भारत को डिस्टेबलाईज कर nog करने की परणी की पर देज़ करते रहो चुछी वह और शारी दुनिया पूरी इंटर्डेस्टल कम goste और उसको कास्मीर को लेकर अनावस्यक राग अलापने की कोई यवर्वत नहीं है को चिंटा व्यक्त करने की कोई यवर्वत नहीं है जो कुछ भी प्रियोके में हो रहा है और जिस घैर कानूनी तरीके से वहां की यंता के उपर हुमन राइट्स का वाइलेशन हो रहा है पाकिस्तान को उसकी चिंटा करनी चाहिए सारी दुनिया इस अकिकर को जानती है और मैं पूछना चाहता हूं पाकिस्तान से कास्मीर कब पाकिस्तान का हो गया क्या आप कास्मीर को लेकर बराबर रोते रहते हूं कास्मीर कब पाकिस्तान का था है है अरव है पहले तो हूँ आई पाकिस्तान बना है तो भारत का ही है इससाथ ता इसमानों को लेकर आप को आपती है कि क्यों आवस्शक्र होते हैं अधल मिया तो हम आपके वजोट का समान करते हैं है इसका मतलब यह नहीं है कि जो मनवे आए वो हाप बोलते रहें और जान भूज कर बड़े प्लांड वे में कास्मीर के सवाल पर बराबर बयान बाजी करते रहें दुनिया का कोई देश इसकी इजाजत उनको आपको नहीं देगा कि पहले से यह बात तहीं कास्मीर हमारा है इसमें कहीं किसी को कोई संद्य नहीं था जहां तक लब्दाक का प्रस्में लब्दाक अब एक यूडियन टेटरी बन गई है और आटकिल 370 को जो हम लोगों ने समाप किया है तक मुच आटकिल 370 को समाप करना यह हमारा इंटर्णल माइटर था और मारी कुछ जिनों पहले अमेरिका के कि सेकरटी जो डीरेंस मेनिस्टर होते हूं कैसे प्रटी के वानके फिवांकी बात और झाट ऑट और उन्होंने खुद मैस बात को उस्षिकार किया कि और कहां कि नहीं सचमुछ यह कास्मीर का मुद्धा तो इसू तो आठ गिल 370 सब आपक्स करना तो यह तो आपका इंटर्णल इसू है कि उन्होंने निम्हें खुश्विकार किया है और पाकिस्तान का काश्मीर में कोई लोकल स्टन्डाई नहीं कोई लोकल स्टन्डाई नहीं लेकिन फिर में तरह तरकी अबाते काश्मीर को लेकर पाकिस्तान के द्वारत की आती है अगिल्गिट बाल्टिस्तान पीओ के पाकिस्तान पाहे यह सब तो जहां तक है उसके भारत के ही से 94 में हमारी मेंबर हमारी पार्लामेंट में करे रियूलूशन भी किया है इसके बारे और यहां तक लग्दाग को केंड़ साथी प्रदीश बनाने का प्रस्ण है यह बनाते समय हमारे प्रधान मंत्री ने असाब कर दिया है कि भारत की यह स्ट्रेटिजिक एरिया है और यहां की समस्याओं के लिए किसी भी हद तक जाकर हम समाधान निकालेंगे हमारी यह होगी कि अस्थानी अस्थर पर ही यहां की समश्याओं का समाधान निकाला जाए और समाधान लट्दाक की समश्याओं का निकलेगा मैं आपको यकिन दिलाना चाहता हूँ परफिर ने जो के मांग पत्र दिया है उसके बारे में मैं कहना चाहता हूं कि मैं सारी चीहों को मैं देखूंगा हमसे संवंदित होगा मैं उसका सवाधान करूंगा और दूसरी मिनिस्ट्री से जो लेटेड होंगे concern ministers को भी मैं लिखूंगा ताकि यहां की problem से रिज़ाल हो सके और यहां तक इस इलाके की सबसे बड़ी चुनौती है high altitude और cold desert climate जिसका आफर काफी जंग इवन और वातावन पर पढ़ता है खास तोर पर जो लोग तुरक्षावलों और सेरा में काम करने के कारणे हाँ पर तैराथ हैं उनकी कटनाई और भी बढ़ जाती है और मुझे इस बात की बेहत खुशी है कि डियाइडियो की defense institute of the high altitude research जिसे बोल चाल की भाता में अपधिहार बोलने लगे है इनी समस्याओं के समाधान के साथ साथ हिमाले की उशाईयों और तनहाईयों में डेश की strategic ecosystem को मजबूती देने का भी यह डियाइडियो यहां पर बहुती प्रभावी तरीके ते काम कर रहा है और जिहार द्वारा आयोजीत आज कि यह लद्दाखी किसान जमान विज्ञान यह मेला लद्दाख में strategic ecosystem को मजबूत करेगा ऐसा मेरा पूरा विश्वास है आज यहां आम लद्दाखी किसान भी आये हैं देश की शुरक्षा में लगे यहां पर जवान भी मौजूद हैं और इन दोनों को support करने वाला जो विज्ञान है उससे जुड़े वैज्ञानिक भी यहां पर मौजूद है तो यदि मैं यह कहूं कि सच्मुच यह जो आयोजन हुआ है यह जो कारकम हुआ है जय जवान जय किसान जय विज्ञान और जय अनुसंधान इस थीम पर आधारी थे तो यह कहना भी अज्जियोक्तिपूर्ण नहीं होगा और दिहार का मैंडेट है हाई एल्टिटूद पर बेटर एंट फीटर सर्वाइबल पेटर एंट फीटर सर्वाइबल कैसे हो इसका समाधान निकास है और वह बखोवी दिहार इस काम को कर ला है और इस डिहार लाइब की न्यूही नाइंटिंस शिक्षी टू में रखी गई ती ऐसा मुझे बखलाए जब मारा देश हमारा देश ने अन्भो किया कि हमारे साहिन को हाई अल्टिटूद पर लड़ने में किस प्रकार की कपनाईयां होती है और हाई अल्टिटूद पर भी कि हमारे जवानों की वह ताकत होनी श्याहिए ताकि दुस्मनों के साथ वह ठीक तरीके से लड़ सके इस बात को ध्यां में रखकर ही इस दिहार की अस्थापना 62 में हुई थी और 57 वर्स रिहाद ने पूरे कर लिए तीन साल ही बाकी है साथ होने में पतानी लड़ाक में कहा जाता है कि नहीं हम लोगों कि कहा जाता है यो साथा वो पाठा मनें जो 60 हो जाता हूँ मेच्योड हो जाता है जिसकी 60 की यह हो जाती हो मेच्योड माना जाता है मैं समझता हूँ कि 60 हो जाएगा तब तो आपका वो होगा कौन सी जुबली होगी डायमंड जुबली होगी है रायमंड जुबली है लाइटनम 75 में और मुझे जानकारी प्राप्त हुई है कि डिहार से ट्रेनिंग प्राप्त करके लटाक की किसानों ने यहां पर तैनाव सैंद्कों की सबजी को और भी हमारे मेंबर आप पार्लमेंट भी बतला रहे थे इस शेरिंग यह बतला रहे थे कि जवानों को यतनी जरुवत होती है उसका 50 परसेंट अब यहां के किसान मुहया करा रहे हैं और मुझे अपनी डियाडियो सेक्रेटीड शेटीड ने बतला है कि गड़मी की दिनों में ते 70 परसेंट बोर दन 70 परसेंट जितनी नीड्स है जितनी आवशक्ता है हमेरे जवानों की वह उन्हें कुपलब्द कराया जा रहा है लटाक में आर्गेनिक फार्मिंग इसकी पूरी अट्टेटिक संभावना है और आर्गेनिक फार्मिंग की तरफ यह लटाक के तेजी के साथ बढ़ रहा है यह मुझे बताया गिए और मै जिहार के वैज्ञानिकों से भी यही कहना शाहूंगा कि लटाक में फार्मिंग और लाइफ साइंसेस को बढ़ावाद देती समय उन नई टेक्नोलोजी को इंटेग्रेट करने की ज़रूरत है जो हार्मफुल वेस्ट प्रोड़क्स को भी री साइकिल और री यूज कर सके जैसे हमारे प्रधाम मंत्री नभी लाल किले से 15 अगस्त को देश्वासियों को संबोधित करते हुए कर childhood देश को सिंगल यूज़ प्लास्टिक के उपयोग से चुटकारा देलाना है है सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग को हमको समाप्त करना है और इस तथा नहीं हम सब य॥ सकता है तो इसको रीसरेकल करके बनाया जासकता हो मुझे नहीं वालू हम पन पायगा कि नहीं बन पाई क KIM मैं देखता हूं plastic west से जो काफ़ना नहीं करते हैं इच दिशीद isn't बन जाती है रेशाइकल करने के बाद कि बाद तो यह सम्भाव हो तो इस पर देखा जाना ज्यादा एफर्डेवल होगी और हम लद्दाग के हार्मफुल प्लास्टिक वेस्ट से भी हम लद्दाग को चुटकारा दिला सकते हैं यह दिल अधा के किसान और जबान तै कर लेंगे कि हमें 2022 तर इस यूनियन ट्रेटरी को नौकेवल सिंगल प्लास्टिक यूज से चुटकारा दिलवाना है बलकि पूरी यूटी को आर्वे आर्गेनिक फार्मिंग से युक्त करना है तो मैं इसमत्ता हूं इस लक्ष को प्राप्ट करने में देद नहीं लगेगी और मुझे इस बात की खुशी है कि लटाक अटोनम हिल डवलप्मेंट कांसिल लेह ने आर्गेनिक फार्मिंग के इनिसियेटिव को मीशन मोड में अपनाया है जैसा सीची मुझे बतला भी रहे है यूटी बन जाने के बाद हम आर्गेनिक फार्मिंग मीशन को और भी सेंटल गवर्मेंट भी बढ़ावा देने की जो भी हाई एल्टिटूड सर्वाइवल का एक ऐसा माडल तयार करें जिसे हमारे देश में सेना में वह ताकत और कूबत पैरा हो जाए जो हाइस्ट क्लाइमेटिक कंडिशन में भी हमारे जवाने मनोबल को किसी भी सूर्थ में डिगने न दे एक ऐसा माडल डवल अप करने की ज़रुवत है मैंसमताओं कि डियाइडियो डिहार इस काम को कर सकता है और मेरा यह मानना है कि भारती से ना हाई एल्टिटूड वारफेर में दुनिया की किसी भी फौज को पीछे छोड़ सकती है यह ताकत हमारे देश की शेना के जवानो है आवशक्ता है कि हम एक स्ट्रेटिक इको सिस्टम बनाएं जिसमें जियोग्राफिक और के साथ साथ क्लाइमेटिक लिमिटेशन्स हमारी इस्टेंट बन जाएं यह दोनों हमारी यह ताकत बन जाएं एक ऐसा माहौल बनाने की यहां पर जरूरत है जैसा मैंने बतला है कि यह कोई संयोग नहीं है कि 2022 में जब भारत अपनी आजादी क्या यह 75 वी बर्स गांट मना रहा होगा तो दिहार अपनी साथ बर्स पूरा करके डाइमंड जूबली यह यह कार कम्टी मनाएगा है इफले दिहार के सामने सब चुनवती है कैसे अगले तीन बर्सों में हाई एल्टिट्यूड रीजन हाई इल्टिटूड जञें यह ए आर हार हार की चुनौटियों के हमजीत में बदलने की ताकत कैसे पैदा करें इस संबंद में मैं जमता हूं कि डियाइडियों को काम क करने की जो मैं कि अधिक मुझा ढूंत के साथ इस सफा थोन के लिए के-डियाई-इडीरों को बढ़ाई देना चाहता हूं जहां कि अपनے स्रुवानों को भी वरह देना हम और जिन किसानों का ससय werden प्राप्त हूआ है उन किसानों को भी मैं बढ़ाई देना चाहता हूं और इनी सब्दों के साथ आप सभी को सुभकाम नहीं देते हुए अपना निवेजन समाव करते हुए